कोरोना संकट के कारण दो महीने के लॉकडाउन के बाद 25 मई से घरेलू उड़ानें एक बार फिर से शुरू होंगी। नागरिक उड्डयन मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने ये घोषणा करते हुए सभी एयरपोर्ट और एयरलाइनों को तैयारी करने को कहा है। सरकार के इस फैसले से पिछले दो महीने से लॉकडाउन में फंसे लोगों को बड़ी राहत मिली है। घरेलू उड़ानें शुरू होने के बाद सभी एयरपोर्ट अथॉरिटी अपनी अपनी तैयारियों में लग गए हैं और hyderabad एयरपोर्ट पर यात्रियों की सुविधा और सुरक्षा के लिए एयरपोर्ट कर्मचारियों की सुरक्षा को लेकर कुछ ज़रूरी कदम उठाए गए हैं। हम आपको दिखाते हैं कि एयरपोर्ट पर किस तरह की व्यवस्था की गई है। hyderabad के Rajiv Gandhi International Airport पर यात्रियों की लगेज को चेक करने वाली ट्रॉली को डिसइंफेक्टेड ट्रॉली का रूप दिया गया है। यहाँ से जाने वाला सभी सामान सैनिटाइज होकर निकलेगा ताकि संक्रमण का कोई खतरा ना रहे। इसके साथ ही यात्रियों को एक सैनिटाइज एंड डिसइंफेक्टेड टनल के अंदर से गुजरना होगा। इसमें जाते ही यात्री पूरी तरह सैनिटाइज हो जाएंगे और उसके बाद वो अंदर प्रवेश कर सकेंगे। इसके साथ ही एयरपोर्ट पर सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखते हुए मार्क बनाए गए हैं, जिस पर यात्रियों को चलने की इजाज़त है। सोशल डिस्टेंसिंग के साथ ही एयरपोर्ट पर सभी काम किए जाएंगे। इसी के साथ ही एयरपोर्ट पर आने वाले यात्रियों की थर्मल गन से टेम्परेचर चेक किया जाएगा, उसके बाद उन्हें आगे भेजा जाएगा। इसके साथ ही पैसेंजर को हाई डेफिनेशन कैमरा में अपनी आईडी और फेस दिखाना होगा, इसके बाद उन्हें एंट्री दी जाएगी। अंदर तरह तरह के पोस्टर लगाए गए हैं, जिन पर लिखा हुआ है कि मास्क का उपयोग करें और चार फीट की दूरी पर रहें। एयरपोर्ट पर बने एलिवेटर स्टेयर्स की रेलिंग को भी लगातार सैनिटाइज किया जाएगा ताकि किसी भी इन्फेक्टेड व्यक्ति की वजह से संक्रमण ना फैल पाए। hyderabad के Rajiv Gandhi International Airport पर यात्रियों की सुविधाओं को ध्यान में रखते हुए और कोविड 19 से बचने के तरीकों को भी ध्यान में रखते हुए तमाम प्रयास किए जा रहे हैं।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.